नमस्कार दोस्तों, Electrical Technician चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, आज के वीडियो के द्वारा हम ये सीखेंगे कि हम किस प्रकार से एक Bulb को तीन जगह से कंट्रोल करेंगे। जैसे कि आप इस सर्किट diagram में देख सकते हैं, यहाँ पे हमारे पास तीन स्विच है। पहला स्विच ये हो गया, दूसरा स्विच ये हो गया और तीसरा स्विच ये हो गया। अब इन तीनों स्विच के द्वारा हम इस Bulb को कंट्रोल कर सकते हैं, यानी कि हम किसी भी जगह से इसको चालू कर सकते हैं और किसी भी जगह से इसको बंद कर सकते हैं। जैसे कि आप देख सकते हैं, यदि मुझे इस Bulb को इस स्विच के द्वारा ऑन करना है तो मैं इसको प्रेस करके ऑन कर सकता हूँ, ठीक है। अब यदि मुझे इस स्विच के द्वारा बंद करना है तो मैं इसको प्रेस करके बंद कर सकता हूँ, ठीक है। इसी प्रकार से मैं इस स्विच को प्रेस करके ऑन कर सकता हूँ और इसको प्रेस करके बंद कर सकता हूँ, ठीक है। यानी कि इस Bulb को हम कहीं से भी चालू कर सकते हैं और कहीं से भी बंद कर सकते हैं, ठीक है। दोस्तों, ये जो हमारा Wiring है वो किस प्रकार से किया गया है उसके बारे में आपको थोड़ा सा बता देता हूँ, ठीक है। देखिए, यदि आपको एक Bulb को तीन जगह से कंट्रोल करना है तो आपको यहाँ पे दो two way switch उपयोग करना पड़ेगा। पहला तो two way switch ये हो गया और दूसरा ये हो गया, ठीक है दोस्तों। इसके बाद आपको एक intermediate switch का उपयोग करना पड़ेगा, ठीक है दोस्तों। अब जो आपका two way switch होता है इसमें तीन टर्मिनल होते हैं, ठीक है। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कि तीन वायर कनेक्ट हैं, ठीक है, यहाँ पे तीन टर्मिनल होते हैं। इसी प्रकार से ये भी आपका two way switch है तो इसमें भी तीन टर्मिनल है, ठीक है दोस्तों। और जो आपका intermediate switch होता है दोस्तों, इसमें चार टर्मिनल होते हैं, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हैं कि चार टर्मिनल दिखाया गया है, ठीक है दोस्तों। अब इन तीनों स्विच का connection कैसे करें, जो आपका two way switch है, ठीक है, उसका जो ऊपर वाला टर्मिनल है, जैसे कि ये वाला टर्मिनल, ठीक है, इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके आपको क्या करना है, जो आपका intermediate switch है उसका जो पहला टर्मिनल यानी कि ऊपर वाला टर्मिनल उसको कनेक्ट कर देना है, यानी कि ऊपर वाले टर्मिनल को ऊपर वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया, ठीक है। मैंने क्या किया कि two way switch जो हमारा था उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो intermediate switch था उसके ऊपर वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद जो हमारा two way switch था उसका जो लास्ट वाले टर्मिनल यानी कि तीसरा नंबर टर्मिनल है, उस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो intermediate switch था उसके नीचे वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर, यानी कि ऊपर वाले टर्मिनल को ऊपर वाले टर्मिनल के साथ शॉर्ट कर दिया और नीचे वाले टर्मिनल को नीचे वाले टर्मिनल के साथ शॉर्ट कर दिया। आप यहाँ पे देख सकते हैं दोस्तों, ठीक है। उसके बाद देखिए यहाँ पे हमारे पास दो और टर्मिनल बच गए, ठीक है। तो इन दो टर्मिनल को भी सेम connection करना है। जो हमारा intermediate switch था इसके ऊपर वाले टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करना है और जो हमारा two way switch था उसके ऊपर वाले टर्मिनल के साथ शॉर्ट कर देना है, ठीक है। यानी कि हमने इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके इस टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया, ठीक है। उसके बाद ये, ये जो हमारा लास्ट टर्मिनल बच गई है, इस टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हमारा जो two way switch था उसके तीसरे टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर देना है, ठीक है। यानी कि सिंपल connection किया है, यहाँ पे ऊपर वाले टर्मिनल को ऊपर वाले टर्मिनल के साथ शॉर्ट कर देना है और नीचे वाले को नीचे के साथ शॉर्ट कर देना है, ठीक है। यहाँ पे हमने लेफ्ट हैंड साइड में सेम कर दिया और राइट हैंड साइड में भी सेम connection कर देंगे। ऊपर वाले को ऊपर के साथ कनेक्ट करना है और नीचे वाले को नीचे के साथ कनेक्ट करना है, ठीक है। अब जो हमारा two way switch है इसको इनकमिंग पावर सप्लाई देना है। तो पावर सप्लाई देने के लिए हम क्या करेंगे कि जो हमारा फेस वाली वायर थी, ठीक है, उस वायर से एक वायर को कनेक्ट करके हम क्या करेंगे, हमारा जो स्विच है उसके साथ कनेक्ट कर देंगे, ठीक है। दोस्तों यहाँ पे आप एक चीज़ याद रखना, जो आपका two way switch है उसके बीच वाले टर्मिनल पे आपको इनपुट पावर सप्लाई देना, ठीक है। यहाँ पे आप देख सकते हो दोस्तों, हमारा जो फेज सप्लाई था उसमें से एक वायर को कनेक्ट करके हमने बीच वाले टर्मिनल के साथ कनेक्ट कर दिया, ठीक है। जो दूसरा two way switch है इसके बीच वाले टर्मिनल से एक वायर को कनेक्ट करके हम क्या करेंगे, हमारा जो bulb है उसको फेज सप्लाई दे देंगे, ठीक है। यहाँ पे हमने इस bulb को फेज सप्लाई कनेक्ट कर दिया, ठीक है दोस्तों। अब इस bulb को हमें न्यूट्रल सप्लाई देना है, तो न्यूट्रल सप्लाई हम डायरेक्टली न्यूट्रल वायर से कनेक्ट करके दे देंगे, ठीक है। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से हमारा जो bulb है उसको तीन जगह से कंट्रोल कर सकते हैं, ठीक है। एक बार और देख लीजिए कैसे काम करेगा। यदि हम इस स्विच को प्रेस करेंगे तो हमारा bulb ऑन हो जाएगी और किसी भी स्विच को प्रेस करने के बाद इसको बंद कर सकते हैं, ठीक है। सेम टू सेम यदि हम इस स्विच को प्रेस करते हैं तो चालू हो जाएगी और इसको प्रेस करने पे बंद हो जाएगी, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों कुछ इस प्रकार से यदि आप Wiring करते हैं तो आप भी एक bulb को तीन जगह से कंट्रोल कर सकते हैं। दोस्तों I hope कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। दोस्तों यदि आपको ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ लाइक कर दीजिएगा और किसी प्रकार का डाउट है तो कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकते हैं। इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद।